तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं geography पेपर, ठीक है, skmu Dumka के लिए minor paper geography semester 1। सबसे पहले syllabus जानेंगे, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानेंगे, ठीक है। तो चलिए syllabus देखते हैं। ये रहा आपका syllabus, 75 मार्क्स का पेपर आएगा, सबको ही जानता है। और ये आपका कोर्स ऑफ कंटेंट है। और ये question paper मैं बता सकता हूँ, ठीक है, लेकिन बताऊँगा नहीं अभी। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ से भी क्वेश्चन मैच करेंगे बहुत ज़्यादा। इसमें पहला क्वेश्चन है हमारा कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है, और पृथ्वी के आंतरिक संरचना के बारे में बताइए, ठीक है। इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में बताना है अर्थ के, और इसका ओरिजिन कैसे हुआ ये बताना है, ठीक है। तो इंग्लिश में मैंने ट्रांसलेट करना भूल गया, सॉरी। फिर हमारा भूकंप किसे कहते हैं, भूकंप के कितने प्रकार हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है what is earthquake and describe its type. आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा ज्वालामुखी क्या है, ठीक है, और यह कैसे फटता है। तो वोल्केनो के बारे में पूछा गया है, डेफिनेशन एंड यह ब्लास्ट कैसे होता है ये बताना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, भू आकृतियाँ तथा उसके विकास के पहलू का वर्णन करना है। भू आकृतियाँ क्या है और उसके विकास के पहलुओं को बताइए, ठीक है, या वर्णन करें। 5 नंबर हमारा क्वेश्चन है भूमंडलीय सॉरी वायुमंडलीय संगठन के बारे में बताना है कि वायुमंडल किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, ठीक है। जैसे हमारे वायुमंडल में विभिन्न प्रकार के गैस हैं, जिसमें नाइट्रोजन 71% है, ठीक है, और ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, बहुत सारे गैस हैं। ये सब गैसों का संगठन बताना है, इसकी संरचना का वर्णन करना है। वायुमंडल के कौन कौन सा लेवल है, ठीक है, जिसमें आप बता सकते हैं कि हमारा जो वायुमंडल है सबसे पहले क्षोभ मंडल पाया जाता है, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, देन आयन मंडल, फिर हमारा बहिर्मंडल, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो यह समताप मंडल में ही हमारा क्या पाया जाता है, ये समताप मंडल में हमारा ओजोन परत पाया जाता है, ठीक है, और ये हमारा हवाई जहाज के उड़ने के लिए सबसे अच्छा मंडल है। नेक्स्ट है हमारा, अच्छा राइटिंग मेरा कैसा है जी <laughs> बताइए थोड़ा सा, ख़राब है तो ख़राब लिखिएगा, अच्छा है तो अच्छा लिखिएगा, और एवरेज है तो एवरेज लिखिएगा। मानव के द्वारा जाति, भाषा, धर्म के वितरण के आधार को बताइए, ठीक है, कि मनुष्य ने जाति को किस आधार पर बांटा है, धर्म, भाषा, इन सभी को जो बांटा है कोई ना कोई तो आधार होगा ना भाई, ठीक है। तो इन आधारों को बताना है, पढ़ लेना है, आपको इसी टाइप से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। 7 नंबर है विश्व जनसंख्या के वितरण के प्रतिरूप को बताइए कि विश्व में जो वर्ल्ड में पॉपुलेशन है, और भारत का भी आप लोग लिख लीजिएगा कि भारत की जनसंख्या के बारे में एक छोटा सा लेख लिखना है, ठीक है।
अब मैं छोटे-छोटे कुछ वर्ड्स दे रहा हूँ जिसके बारे में नोट्स लिखने के फाइव मार्क्स के आ सकते हैं। जनसंख्या घनत्व यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी, फिर जनसंख्या वृद्धि यानी कि जो हमारा ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन है। देन है हिम नदी किसे कहते हैं। हिम नदी मतलब समझते हैं ना, जो अपने भी जितने भी आपको बर्फ़ के पहाड़ दिखाई देते हैं, ठीक है, वो हो गए हैं, और उनसे जो निकलती है नदी उसको हिम नदी बोलते हैं। जैसे हमारे हिमालय से जो नदी निकलती है उसको हिम नदी बोलेंगे, ठीक है। फिर है हमारा एलोनियन क्या है, इसके बारे में जानना है। दबाव पेटी क्या है, ग्रहीय पवन क्या है और जलवायु क्षेत्र। उसके बाद हमारा एक आता है पृथ्वी की आंतरिक संरचना और पृथ्वी की उत्पत्ति, आंतरिक संरचना। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और थोड़ा सा देख लीजिए, जब आपको पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पूछा जाएगा तो आपको ये इमेज बनाना है, ठीक है। पहला सियाल, फिर सीमा, फिर निफे। फुल फॉर्म जानते हैं सियाल का, ठीक है। सिलिकॉन और एल्यूमिनियम से बना है पृथ्वी का भूपट्टी ऊपरी परत, ठीक है, जिसके लिए इसे सियाल बोला जाता है। सीमा बीच का, यानी कि इसमें सिलिकॉन और मैग्नीशियम की अधिकता पाई जाती है, इसलिए इसे सीमा कहा जाता है। निफे यानी कि इसमें निकेल और फेरस, ठीक है, फेरम मतलब आयरन, निकेल और आयरन की प्रधानता पाई जाती है पृथ्वी के क्रोड में, इसलिए इसे निफे कहा जाता है। डिटेल में आप लोग बता दीजिएगा कौन कितना मोटा है, कहाँ से कितना तक क्या पाया जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। और हाँ, आप लोग का जब एग्ज़ाम हो जाए तो अपना question paper हमें इस नंबर पे सेंड कीजिएगा, ठीक है। जितना ईमानदारी से मैं वीडियो दे रहा हूँ उतना ईमानदारी से आप लोग बस question paper सेंड कर देना है। जब आप बाहर निकलते हैं एग्ज़ाम दे के मोबाइल निकालते हैं, प्लीज़ अपना आ, नंबर से इस पर सेंड कर दीजिएगा, नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस। और अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो एग्ज़ाम रिगार्डिंग तो आप इसमें पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you, bye, all the best. PDF video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा एग्ज़ाम में जाने से पहले।